Hello everyone, welcome to Abhiyanta maths. दोस्तों, Abhiyanta maths यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पे आपको टेक्निकल जॉब और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड न्यूज़ सबसे पहले प्रोवाइड करवाया जाता है। तो जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकॉन को सेलेक्ट कर लें ताकि टेक्निकल जॉब और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड न्यूज़ सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। दोस्तों, आज हम दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे, ठीक है ना। BTSC JE से रिलेटेड दो न्यू अपडेट आया है, वो बताना आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मुझे लगा बताना आप लोग के लिए बहुत ही नेसेसरी है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो सुनिए क्या बात है। पहला बात जो है कि जेई का रिजल्ट कब तक आएगा, ठीक है। BTSC JE का रिजल्ट जो है ना कब तक आएगा, पहली बात हो गई। दूसरा बात है कि कनीय अभियंता की छटनी हो रही है, जेई को हटाया जा रहा है, ये कितना सही है और कितना गलत है, इस वीडियो में मैं आपको सारी बात को बताऊंगा, ठीक है ना दोस्तों, कि कितने साल के लोगों को हटाया जा रहा है और ये सही न्यूज़ है कि अफवाह फैलाई जा रही है, सारी न्यूज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो मेरे साथ वीडियो में पूरा बने रहिए। देखिए दोस्तों, करा कनीय अभियंता की छटनी हो रही है। देखिए अ-, असल में क्या न्यूज़ है मैं आप लोग को बताता हूँ, उसके बाद जो है ना दूसरी बात कि BTSC JE result जो है कब तक आने की संभावना है उसके बारे में ब-, बताऊंगा। देखिए क्या है, हम्म, देखिए कह रहा है कार्य दक्षता के आधार पर हटाए जाएंगे। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा 50 साल से ऊपर के कनीय अभियंता, ठीक है ना दोस्तों। ये जो है ग्रामीण कार्य विभाग का ऐसा फैसला है। और सुनिए क्या है, ये बहुत बार ऐसा हो चुका है, छटनी का जो प्रोसेस है ना वो पुराना प्रोसेस है, कोई नई बात नहीं है, लेकिन बिहार सरकार को कुछ और कदम उठाना चाहिए, ठीक है। ये जो है कार्य दक्षता के आधार पर हटाए जाएंगे 50 साल के ऊपर कनीय अभियंता। देखिए हर जगह पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट में भी जो है 60 ईयर्स है, कितना ईयर्स है, 60 ईयर्स दिया गया है। तो ये गलत बात है हटाना इस तरह का प्रक्रिया। मैं आपको बताता हूँ पढ़ के क्या है।
देखिए दोस्तों, कह रहा है कि 23 जुलाई 2020 को इस बाबत आदेश जारी किया है। 23 जुलाई 2020 को कह रहा है मूल्यांकन करने के लिए विभाग ने नई कमेटी की गठन किया है, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे दिया गया है कि कमेटी उन इंजीनियरों पर नज़र रखेगी जिनकी उम्र 50 वर्ष से अधिक होगी। इनकी कार्य क्षमता के साथ आचार व्यवहार का अध्ययन किया जाएगा। कमेटी यह देखेगी कि वैसे कनीय अभियंता को सेवा में बनाए रखना न्याय संगत है या कि नहीं है। और देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, आज का ये न्यूज़ है, ठीक है, ये हिंदुस्तान पेपर का न्यूज़ है। कार्य विभाग में कार्यरत कनीय असैनिक कार्यदक्षता पद से हटाए जाएंगे, ऐसा बोला गया है, ठीक है। अपर सचिव अध्यक्ष महोदय के द्वारा बताया गया है, ठीक है ना, कि एक कमेटी गठित की गई है और इसके प्रमुख आलोक मिश्रा जी हैं। अधिसूचना जारी किया गया है। तो दोस्तों मैं बता देता हूं कि अभी इतना जल्दी नहीं है कि वो गवर्नमेंट जो है तुरंत फैसला ले लेगी, ठीक है ना, कि हटा दिया जाए, ये किया जाए ना। वो रिटायरमेंट जो है जबरन किसी को नहीं दिवा सकता है लोग, है ना। रिटायरमेंट का ये जो, जो प्रोसेस है ना, वो शुरुआत भवन निर्माण विभाग से हुई थी, ठीक है, 2020 की बात है। और देखिए आगे क्या होता है इसमें। ऐसे इतना जल्दी फैसला नहीं सुना सकती है सरकार। और जो गवर्नमेंट में दिया गया है कितना 60 साल है वो क्राइटेरिया रहना है, यहाँ भी रहेगा, नहीं तो इसके लिए फिर क्या है, सब लोग आंदोलन करेंगे। बिहार पॉलिटेक्निक संघ के विद्यार्थी लोग हम लोग कितने बार लड़ाई लड़ चुके हैं, ठीक है ना। तो जेई को हटाना कितना सही गलत है, ये बहुत गलत है, ठीक है, हटाया नहीं जाना चाहिए। उनके उम्र के आधार पे नई कार्य क्षमता को देखना ज़रूरी है। वो कार्य कर रहे हैं 50 नहीं 60 साल जो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन रूल है उसके अनुसार हटाया जाना चाहिए। और दूसरी बात है दोस्तों कि जेई का रिजल्ट के लिए हम लोग बहुत पापड़ बेल चुके हैं, ठीक है ना। तो BTSC JE का रिजल्ट भी जो है ना एक मंथ के, एक दो मंथ के अप्रोक्स आने की संभावना है, ठीक है, ऐसा बताया गया है कुछ लोग कर्मचारियों के द्वारा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मेरे साथ वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कुछ और न्यू अपडेट के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thank you very much.